बल्रामपुर जिले के पंसरा गाउं में 16 लाफ की लागत से तैयार की गई उद्यान विभाग की नरसरी में पाने की कमी से लाखो रुपए का व्रिक्षा रोपन हुआ बरबाद पंचायत के जन प्रतिनीधियों ने लगाया विभाग पर अंदेखी का आरोप कलेक्टर कह रहे हैं जाज के बाद कारवाही की बात बल्रामपुर जिले के वाडरफ नगर विकास खंड में 15 गाउं के कैलाशपूर में वर्ष 2014 से 15 में रोजगार गैरंटी के तहत 46 एकर में 16 लाख रुपए खर्च कर उद्यान विभाग के लिए नरसरी तयार की गई थी जिसमें लाख रुपए खर्च कर 23,000 फरदार पौधे लगाए गए थी लेकिन पानी के अभाव और अधिकारियों की लापरवाही से नरसरी के सारे पौधे सूख कर मर चुके है उसके वज़े से आलू का पौधा और जितने परले पौधा लग चुका है, जामून का पौधा है, आम का है, वो सब पाला के वज़े से आजकल मर रहा है बताए जा रहे कि पानी के अभाव से पूरे पौधा मर गå है गाओं के उपसर पंचपती का कहना है 46 एकड में फैले उद्यान विभाग को पहले पानी की उचित विवस्था करने के बाद ही सरकारी फंड से पौधे लगाने चाहिए सरकारी राशी का दुरुपयोग कर फंड का बंदर बाट कर लिया गया है और जिले के उच्छ अधिकारी नरसरी में आकर कोरम पुरा करके चले जाते है वहीं इस मामले में जिले के कलेक्टर का कहना है कि यदि शाशकिय राशी से व्रिक्षर ओपन किया गया है तो व्रिक्षोक के रख रखाओ के जिम्मेदारी भी विभाग की होनी चाहिए यदि पौधे पानी के अभाव में मरे है तो जाच कराकर संबंधित के उपर कारवाही सुनिश्चित की जाएगी सब्सक्राइब लगाया है तो मैंने समझत अभी इतनी गर्मी भी नहीं है यह क्या उसके मोटलेटी क्या काराण क्या होगा जाने की भाग के पत्राम साहब है कोई कुछी की उरिष्ट अदिकारी लोग आए हैं साय ताज चले गया थे कल टील बैठक है इसमें मैं मैं पूछता हूं क्योंकि यह निशित्वल पे पेड़ेदी लगाया गया है वह दियाथ की परिशर में इस तरह की मोटलीटी हो जाती है तो इसको हम उचित नहीं कह सकते हैं और कोई लापरवाई होगी पर मॉर इसमेशन लागान तो www.glips.net